नमस्कार, मेरा नाम है Vikas Kumar और आप मुझे देख रहे हैं Film Ki Baat पर। आ, आप लोगों ने अगर मेरा काम देखा है और पसंद किया है मेरा काम, तो अभी हाल में aarya आई है, kaala Paani आई है, वो देखें और दुआ करें कि मुझे ऐसे ही अलग-अलग किरदार kaala Paani की तरह खासकर मिलते रहें और उन्हें मैं निभा पाऊं और आपको एंटरटेन करूं और आप रिटर्न में मुझे प्यार देते रहें और ये सिलसिला चलता रहे। शुक्रिया।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका साथी Sajeev Sarathie और आप हैं Film Ki Baat के guest in the house show में। आज हमारे साथ हैं बहुत ही जबरदस्त गेस्ट, बहुत जबरदस्त actor Vikas Kumar ji. Vikas Kumar को आपने CID से देखना शुरू किया है एंड अभी रिसेंटली इनकी kaala Paani आई है जिसमें इनका काम अमेजिंग है एंड मतलब मैं तो पूरी तरह से एकदम बोल्ड हो चुका हूँ उनके काम को देखकर उस सीरीज के अंदर। एंड रिसेंटली अभी aarya में भी आपने इनको देखा है। तो विकास भाई, आपका स्वागत है Film Ki Baat के अंदर।
शुक्रिया सजीव जी, दीपिका जी।
विकास जी, हम लोग स्टार्ट kaala Paani से एक बार करना चाहेंगे क्योंकि kaala Paani में जो आपका कैरेक्टर था अ, वो बहुत ही यूनिक था। मतलब इससे पहले जो आपने जितने भी कैरेक्टर प्ले किए हैं ज़्यादातर उनमें से you know law के इस तरफ आप खड़े होते हैं, पुलिस वाले होते हैं या किसी उस तरह के, लेकिन ये जो कैरेक्टर था kaala Paani का, ये बहुत ही अ, एकदम नेचुरल कैरेक्टर था जो जिसकी प्रोग्रेशन है काफी। मतलब वो एक फैमिली मैन है जो अपने बच्चे के साथ भी कनेक्ट बिठाने के लिए जूझ रहा है एंड then उसके बाद उसकी वाइफ के साथ एक अलग इक्वेशन है जहाँ पर उसकी वाइफ एक तरीके से अम, एक अ, मतलब समझ लीजिए अ, जो आपकी जो कॉन्फिडेंस की जो कमी है उसको वो कंप्लीट कर रही है वहां पर। एंड then उसके बाद वो अपनी वाइफ को खो देता है, एक स्टेज ऐसी आती है जिसमें अपने बेटे को भी खो देता है और वहां पे जो आपका सीन आता है जिसमें आप उस वैन के अंदर जाके जब आप एकदम अ, रोते हैं बुरी तरह, वो सीन तो बिल्कुल ऐसा है जिसको देख के कोई भी आदमी रो पड़ेगा।
जी।
मतलब वो इतना अच्छे से आपने किया है। एंड then उसके बाद फाइनली एक वो आप गड्ढे में गिरते हैं, वहां से निकलने का जो सीन है, मतलब मैं अगर कहूँ तो ये जो पूरी सीरीज में आपने जितने भी किए हैं, जितने भी आपके कैरेक्टर के अंदर वेरिएशंस हैं, उन सब में आपने एक एक ऐसा काम किया जिस पर पूरी एक फिल्म बन सकती है। It is so good, मतलब वो इतना अच्छा है कि बस उसकी तारीफ जितनी की जाए कम है। अ, तो थोड़ा सा इसके बारे में बताइए, kaala Paani का जो कैरेक्टर था, जब ये रोल मिला आपको, क्योंकि खुद आपने पढ़ा होगा तो आपको भी लगा होगा उसके अंदर तो बहुत कुछ है, तो कैसा फील कैसा आया था, क्या रिएक्शन से, थोड़ा सा बताइए।
हम्म, शुक्रिया सर। तो जैसा आपने कहा कि इसके पहले मैंने ज्यादातर लॉ एनफोर्समेंट वाले रोल किए हैं, कॉप वाले या फिर सीआरपीएफ आर्मी।
जी।
तो ऑफ कोर्स एक एक्टर की इच्छा होती है कि अलग-अलग किस्म के किरदार मिलें। तो जब ये आया मेरे सामने तो मैं तो मतलब, अ, बहुत अपने आप को खुशकिस्मत पा रहा था कि मेरे सामने ऐसा कुछ आया है। ऑफ कोर्स ऑडिशंस हुए, ऑडिशन जो सीन्स थे वो बहुत अच्छे लगे मुझे कि उससे ही आपको एक आइडिया मिल जाता है कि रोल कैसा है, लिखावट कैसी है।
हम्म,
उसके बाद जिन्होंने बनाया है, जिन्होंने लिखा है, जो मेकर्स हैं पोशंपा पिक्चर्स, इन्होंने पहले टीवीएफ में थे और वहां रहते हुए इन्होंने बहुत अच्छा काम किया है।
जी।
तो मैं हमेशा से इनके साथ काम करना चाहता था। एंड फिर जैसा आपने कहा कि संतोष सावला की जो जर्नी है, अम, मुझे लगता है स्क्रिप्ट पूरी बहुत अच्छी लिखी हुई है, लेकिन उसमें भी अगर एक कोई किरदार है जिससे आप, जिसे कहते हैं ना कि कोई फैट नहीं हटा सकते उस रोल से, कुछ है ही नहीं एक्स्ट्रा नहीं, अ, एकदम प्रिसाइज लिखा हुआ है।
जी।
ऊपर से जो उसकी जर्नी है वो सबसे कमाल की है। और जैसा आपने कहा कि अपने आप में वो जहां भी फंसता है, जो एक अलग-अलग एपिसोड्स उसके साथ हो रहे हैं, वो अपने आप में एक पूरी पूरी फिल्म तो नहीं कहूंगा, एपिसोड है अपने आप में एक पूरा पूरा।
Right, right.
तो एक एक्टर के लिए तो एक्चुअली मतलब ऐसे रोल कम ही आते हैं अपनी लाइफ में, अपने करियर में।
Yeah, it's a gold mine. Right.
तो मैं तो बहुत खुश था और मैं खुश था कि मैं कर पाया ऑडिशन और इन लोगों ने मुझे चुन लिया।
Hmm.
और उसके बाद अ, सबसे बड़ा जो आपका गाइडिंग स्टार होता है वो स्क्रिप्ट होती है। अगर स्क्रिप्ट अच्छी लिखी हुई हो तो आपको ज्यादा मेहनत तो करनी पड़ती है, लेकिन आपके दिमाग में ज्यादा क्वेश्चंस नहीं होते, ज्यादा लॉजिक को लेके you know वो सब वो प्रॉब्लम्स नहीं होती। तो स्क्रिप्ट बहुत अच्छी थी। उसके बाद कूद पड़े, मेहनत की, और कुछ एक ऐसा सही बैठा कि स्क्रिप्ट अच्छी थी, को एक्टर्स अच्छे मिल गए, डायरेक्टर्स का विजन बहुत सही था, उन्हें पता है कि क्या वर्क करेगा क्या नहीं करेगा, और कुल मिला के बैकग्राउंड म्यूजिक, एडिटिंग वगैरह मिला के रोल ठीक ठाक निकल गया। और जैसा आप कह रहे हैं कि आप आ, मतलब वो ऑडियंस से अलग अलग रिएक्शन ये आ रहा है, कोई एक सीन पे रो रहा है, कोई किसी और सीन पे रो रहा है, आ, कोई सब भी सीन्स पे रो रहा है। तो बस अच्छा है कि निभा पाया मैं।
That is very humble Vikas भाई, I mean really बहुत ही कमाल का रोल किया आपने इसको तो। एंड uh, थोड़ी सी बात कर लेते हैं aarya कर भी, aarya पर भी। तो aarya जो है वो आप uh, तीनों सीजन में आप रहे हैं, और इस बार जो मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा इस बार आपको uh, ज़्यादा इसमें अहमियत आपकी ज़्यादा बढ़ी है, क्योंकि इस बार आप डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन में हैं उनके साथ। तो uh, इसके बारे में कुछ बताइए कि aarya में जो आपका एक जर्नी रही है aarya की पिछले तीन सीजन की।
जी, तो aarya आ, मेरा ऐसा काम था, अगेन चीजें ठीक बैठ गई, अच्छी राइटिंग थी, किरदार ऐसा मिला, सुष्मिता के साथ, aarya के साथ सबसे ज्यादा सीन्स थे और वो सीन्स बहुत अच्छे निकल के आ गए। और सीजन वन में aarya के अलावा मेरा किरदार एक ऐसा साबित हुआ जो लोगों को एंटरटेनिंग भी लगा और बहुत ऐड किया उसने शो में। <clears throat> अगेन मैं लकी रहा। uh, मेरा कंट्रीब्यूशन जो है एसीपी खान का लगभग उतना ही रहा है हर सीजन में। कभी थोड़ा सा प्रोएक्टिव होता है, कभी थोड़ा सा बैकफुट पे खेलता है। तो इस बार जरूर ऐसा है कि अगर वर्ल्ड कप की टर्मिनोलॉजी में बात करें, क्रिकेट वर्ल्ड कप चल रहा है अभी, तो मैं बैकफुट पे नहीं खेल रहा हूँ जैसे सेकंड सीजन में था। थर्ड सीजन में एसीपी खान फ्रंट फुट पे खेल रहा है। तो अभी आधा आया है शो, चार एपिसोड्स आए हैं, तो उसमें थोड़ा कम है, लेकिन जो अगले चार आएंगे नियरिंग फिनाले जो है सीजन का, उसमें ज्यादा थ्रिल है, ज्यादा एक्शन होगा, ज्यादा करने को होगा, ज्यादा कॉन्फ्रंटेशंस होंगे सुष्मिता सेन के साथ, ज्यादा मजा आएगा।
बिल्कुल, अ, विकास भाई, तो एक आपकी और मूवी है जिसके बारे में बाद में बात करूंगा, लेकिन मैं इंट्रोड्यूस करूंगा दीपिका को यहाँ पर। तो दीपिका, अ, आप, अ, पूछें विकास जी से।
फिर से नमस्ते दीपिका जी।
तो नमस्ते।
जी नमस्ते।
अ, जैसे सचिन ने बोला कि aarya, अ, से पहले मैं बात करूंगी kaala Paani की, तो kaala Paani में, अ, गुच्चू के पापा के बारे में अगर मैं बात करूं तो सच में बहुत से सीन ऐसे थे जो बहुत इमोशनल कर देते थे। और सबसे ज्यादा मुझे जो लगा, जो आप जैसे गड्ढे में गिर जाते हो और वैन में आपको नॉनवेज नहीं पसंद, लेकिन वहां जाके किस तरह से अपनी लाइफ बचाने के लिए आपको वो करना पड़ता है, तो आप थोड़ा सा उस सीन के बारे में बताइए मुझे कि उसका जब आपने या तो स्क्रिप्ट पढ़ा, जब या आप कर रहे थे, तो वो आपको क्या फीलिंग आ रही थी उसमें?
हाँ, तो जब स्क्रिप्ट पढ़ा और एहसास हुआ कि एक पूरे एपिसोड ये आदमी गड्ढे में गिरे रहेगा और इतना सब कुछ होगा उसके साथ, तो अगेन किसी भी एक्टर के लिए बहुत एक्साइटिंग लगता है। थोड़ा सा ये रहता है, कश्मकश थोड़ी रहती है कि कैसे करेंगे, अकेले रहेंगे, अच्छा सांप वगैरह सब वीएफएक्स यूज होगा, असली सांप तो थोड़ी लड़ेंगे, या चींटियां वीएफएक्स में होंगी तो कैसे करेंगे।
<laughs>
लेकिन उतनी ही एक्साइटमेंट भी रहती है कि दो दिन अपने आप को झोंक दिया एकदम। फिजिकल ऑफ कोर्स दिक्कत थी, uh, रेंगना था क्योंकि मेरे पैर में चोट लग गई है, तो uh, मैं ढंग से चल नहीं पा रहा हूँ, ये सारी चीजें दिखाई गई हैं। मैं बाहर निकलने की कोशिश करता हूँ, एक फेल्ड अटेम्प्ट होता है, मैं गिर जाता हूँ, और वो यूनिट को एहसास भी नहीं था कि मैं अपने आप को एकदम छोड़ दूं, मतलब गिरूंगा तो गिरूंगा। तो जब मैं पहली बार गिरा, जो कि दिखाया भी गया है, उसमें एक यहाँ पर ना टिश्यू या कुछ होता है कनेक्ट, लेब्रम बोलते हैं उसे, शोल्डर का, वो फट गया था, जो मुझे पता चला बहुत दिनों बाद जब मैंने स्कैन वैन करवाया। मुझे लगा कि उस समय लगा तो कुछ तो आवाज आई कहीं से, ऐसा गिरा होऊंगा मैं, तो यूनिट थोड़ी हड़बड़ा गई, अरे सब ठीक है। तो मैं उठा, मैंने थोड़ा बहुत ऐसे वैसे किया, बोला हाँ ठीक ही है, थोड़ा दर्द किया लेकिन चल रहा है, पुर्जे चल रहे हैं, ठीक है। और दो दिन फिर शूटिंग की वैसे। आ, फिर भी मैं कहूंगा कि फिजिकली कम चैलेंजिंग होता है। इट्स अ मेंटल थिंग, आपने झोंक दिया तो झोंक दिया, पूरा बदन छिल गया था मेरा, खासकर लेफ्ट साइड, राइट साइड थोड़ा सा उठा लेता था मैं क्योंकि राइट साइड का पैर टूटा हुआ था, आ, दिखाया था ऐसा। मुश्किल होता है कि पैर आपका टूटा है वो लगे कि टूटा है, ठीक है, चींटियां हैं वहां लगे, सांप नहीं है लेकिन लगे कि सांप है, अंडा ऑफ कोर्स उन्होंने मुझसे पूछा था आर्ट डायरेक्शन वालों ने कि सर आप क्या चाहेंगे अंडे की जगह जो आप फाइनली खाएंगे, तो मैंने कहा दे दो यार अंडा ही डाल दो उसमें, अंडे का ही कौन। तो वो थे अरे नहीं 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 कहाँ, मैंने बोला नहीं नहीं फील आएगा ना कच्चा अंडा खाऊंगा तो। तो उन्होंने लेकिन चीज का कुछ बहुत ही मीठा कुछ तो बनाया था जो मुझे इक्वली पसंद नहीं है, ठीक है, बहुत ज्यादा मीठा, लेकिन, लेकिन उसमें वो पीला जो भी वो चाह रहे होंगे वो टेक्सचर वो सब मिल गया।
हम्म।
तो हाँ मतलब, और उस बीच में फिर वो इमोशंस दर्शाना, चाहे वो जूसी जंबल वो जो ड्रिंक है जो मुझे पह-, पहुंचाना है अपनी बेटी तक, जो, जो मेरी बीवी की आखिरी इच्छा थी एक तरह से कि वो नहीं कर पाई, तो उसको देख के इमोशनल होना, या, आ, या जब हैलुसिनेट करता हूँ मेरे बच्चे आ जाते हैं मुझे दिखते हैं, तो वो सारी चीजें ज्यादा मुश्किल होती हैं कि अगेन इस, इस कैरेक्टर में क्या है ना कि ताकि लोग कनेक्ट कर पाए, हम अलग-अलग तरीकों से रो सकते हैं। एक्टर्स, अ, कोई ट्रिगर ढूंढते हैं या फिर ग्लिसरीन यूज करते हैं, आप अलग-अलग तरीकों से रो सकते हैं, लेकिन अगर उसका जो, अ, वो ट्रूथफुल नहीं है आप उस समय, तो फिर वो कनेक्ट नहीं करेगा। और इसकी जैसी जर्नी थी वो कनेक्ट करना बहुत जरूरी था। आप सिर्फ रो रहे हैं, बेशक आपका, आपकी पत्नी गुजर गई या बेटा गुजर गया, लेकिन अगर वो ऑनेस्टी से नहीं है, ट्रूथफुल प्लेस से नहीं है, तो फिर ऑडियंस कनेक्ट नहीं करेगा, करेगी। थैंकफुली वो मैं कर पाया। अब वो again like I said I will go back कि वो लिखावट इतनी खूबसूरत है इस शो की, और उसके बाद वो एक वहां पर एक ऐसा बना कि बस मैं कर पाया, मैं करता चला गया, इंस्पायर होके लोग गाइड करते गए, वो होता चला गया। और कई ऐसे सारे सीन्स जो हैं वो फर्स्ट टेक में हो गए, जो मैं खुद भी, अ, अचंभित था जब हो गया। तो जैसे गड्ढे से निकलना सबसे मुश्किल वो काम था, वो गड्ढे से निकला हूं मैं सबसे पहले,
अच्छा।
सबसे पहले गड्ढे से निकलना शूट किया था। मेरे शूट का दूसरा ही दिन था, सुबह सुबह वो हमने शूट किया, गड्ढे के अंदर का सारा हमने तीन चार महीने बाद शूट किया।
ओके।
तो लोकेशन का ऐसा था कि एक्सटीरियर हमें चाहिए था, तो अब गड्ढे से निकलना, तो मैं अपना होमवर्क करता हूं कि मैं कहाँ से आ रहा हूं, मेरे ऊपर क्या-क्या बीती है। उसके बावजूद मैं एक बार अमित गोलानी जो डायरेक्टर थे उस समय, मैं, अ, उनके पास गया कि यार मुझे ना स्टेप वाइज एकदम डिटेल में मुझे आप ले चलो कि क्या-क्या हुआ है मेरे साथ, मेरी पत्नी गुजर चुकी है, बच्चों के पास पहुंचना है, वो सब है, गड्ढे में क्या-क्या हुआ है, और वो सब बताया।
हम्म।
और फिर हम टेक के लिए गए, और वो जो मैं निकलता हूँ, क्योंकि वो उतना सब कुछ होना चाहिए इमोशनली भी, फिजिकली भी, और वो थोड़ा अजीब सा डिलीरियम सा कि मतलब वो पत्नी जब दिखती है, है नहीं है, और वो खुश भी है कि हम कर लिए गार्गी, वो बोलता है ना, उसकी जो हमेशा से वो है कि गार्गी बोलती रहती कि कहीं तो जाइए, हमसे पहले जाइए, और वो सिंबॉलिकली गार्गी का जूता भी पहन लेता है।
हाँ।
वो कुछ बैठ गया, कुछ हो गया, वो पहला टेक ओके हो गया।
वाह।
और वो सब फेक करना ना कि चींटियां अंदर तो डाली नहीं है, वो तो डालूंगा मैं जब शूट होगा, या वो भी तो वो भी नकली ही डालूंगा, लेकिन, आ, लेकिन वो सब फील करना कि वो सब हो रहा है फिजिकली, और फिर वो हो गया, कुछ हो गया। I think, I, I think यही चैलेंज है, यही मजा है, और उसको आप सही ऑनेस्टी के साथ अप्रोच करते हैं तो कुछ किस्मत, कुछ आ, कायनात सब साथ देती है और वो हो जाती हैं चीजें। ठीक है।
मारना भी आपने बहुत बेहतर किया है। और एक एम्बुलेंस वाला सीन जैसे सजीव जी बात कर रहे थे, उसमें एक चीज जो इमोशन का ट्विस्ट है आपका, जब अंदर आप इतना दिल खोल के रो रहे हो, अचानक से बाहर आके आपको नॉर्मल शो करना है, तो ये
हम्म। हाँ।
हम्म।
मुझे, अ, मैं समझ सकती हूँ कि ये करना भी उतना मुश्किल है, लेकिन जो देखने वाला है वो मतलब एकदम देखते ही वो हो जाता है कि क्या एक्टिंग है, कि अभी इतना, अ, मतलब दहाड़े मार के इंसान रो रहा है और बाहर आके एकदम नॉर्मल की जैसे कुछ हुआ ही नहीं। तो यही स्किल्स है।
हाँ, नहीं, वो और वो भी ट्रिकी है कि वो ट्रिकी ये था कि जैसे लिखा भी हुआ था कि कुछ तो I am forgetting, बहुत ब्यूटीफुली इंग्लिश में लिखा हुआ था कि ही क्राइज, मतलब पर इतनी जोर से रोता है लेकिन उतना ही जो बाहर सुनाई ना दे, मतलब ऐसा कुछ कि जितना साइलेंटली आप जोर से रो सकते हैं वो जो भी होता है। तो अंदर एम्बुलेंस में कुछ ऐसा ही है कि बाहर ये नहीं पता चलना चाहिए ना कि ये फ्रॉड है, ये एम्बुलेंस ड्राइवर नहीं है, मुझे तो खतरा ये है कि अब मुझे बेटी के पास पहुंचना है, अब तो वही बची है। तो, तो वो करके
बट बहुत ही बेहतरीन ये जो इमोशन
जी जी, और वो करके जब मैं बाहर आता हूँ तो एक्चुअली एक डर था कि जब हम पढ़ते थे या जब हमने सुना था विश्वपति सरकार बहुत अच्छे नरेटर और खुद बहुत अच्छे एक्टर भी हैं, तो वहां तक पहुंचते पहुंचते ना कि वो बंसर बा, बंकर बासु, सॉरी बंकर बासु मुझे कहते हैं कि ये लो पाँच सौ रुपये, वो पैसे देते हैं कि अच्छे से क्रियाक्रम करना, अपना समझ के करना, और फिर बोलते हैं ध्यान रखना मेरे गुच्चू गुच्चू का।
हम्म।
कुछ
और मेरी वही फाइट चल रही होती है अपने बेटे से हमेशा कि मैं गुच्चू बोलता हूँ, बोलता पापा पार्थ, गुच्चू मत बुला, तो मैं बोलता हूँ पार्थ, और वो सोचते हैं इसको कैसे पता, तो मैं वो डेथ सर्टिफिकेट निकाल के ऐसे दिखा देता हूँ और चला जाता हूँ।
राइट।
तो जब हम पढ़ते थे मैं चोक करने लगा, मैं निकलता ही नहीं था पार्थ, ठीक है, तब तक आप इतने भर गए हो कि निकलता ही नहीं था।
हम्म,
तो परफॉर्म करते वक्त था कि निकालना तो है खुद तो वहां, क्योंकि छुपाना भी है।
हाँ,
आ, तो I think perform करते वक्त उस सीन का जो हाइट है वो थोड़ा पहले ही आ गया था जब मैं अंदर एम्बुलेंस में घुसता हूँ। वो राइटिंग में नहीं, राइटिंग में आप पढ़ते हो कि वो अंदर वो रोता है, लेकिन जब वो करता है आदमी तो देखते वक्त वो फिर वहां पर पहुंच चुका है, वहां से शुरुआत हो जाती है वो लंप इन द थ्रोट वाली चीज।
हम्म। मुझे लगता है कि इस कैरेक्टर को करने के बाद आप काफी टाइम से इस कैरेक्टर से निकल नहीं पाए होंगे। It's not that easy, right?
आ, मैं मैं कोशिश करता हूँ कि इतना मैं फंस ना जाऊं कि मतलब वो ऑन ऑफ वाला, आ, लेकिन हाँ मतलब वो वो इमोशंस आप टैप करते हो तो कुछ तो अंदर शिफ्ट होता है।
हम्म नहीं
ऐसे मैं जिंदगी में इतना नहीं रोया हूँ, मैं अपनी असली जिंदगी में नहीं रोया हूँ इतना जितना मैं इसके ऑडिशन में रो गया था। ऑडिशन का एक सीन था गार्गी डेथ, तो आई सरप्राइज my self, उसमें लिखा भी हुआ था कि वो बच्चे की तरह रो रहा है, तो मैं एकदम, और I think that won me the part.
हम्म।
उसके पहले मैंने दो अलग अलग वो सीन किए थे, वो भी उन्हें पसंद आया था। फिर वो एक मेरे अपने सामने करवाना चाहते थे डायरेक्टर्स, ये किया तो मुझे भी फीलिंग लग गई कि अब और क्या ही बच्चे की जान लोगे क्या वाला मतलब, तो और उन्हें से भी मुझे वो वाइब मिल गई थी। तो मैं और शायद ऋतु हम सबसे पहले कास्ट हुए थे
हम्म।
इसमें, फिर बाकी मुख्य भूमिका में जो लोग हैं वो धीरे धीरे करके फिर हुए थे। तो हाँ, ये तो है कि आप ऐसे ऐसे इमोशंस टैप करते हो जो आपने कभी नहीं किए हैं।
सजीव जी, विकास जी
जी।
ये कह रही हूँ, आपने तो किया है तो आप उभर नहीं पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन हमने देख के हम उभर नहीं पा रहे उस चीज से। <laughs> क्योंकि मैंने पहले भी हमने मैं की है, अ, kaala Paani के बारे में काफी बातें हुई हैं हमारी, जब सारिका जी से बात हुई थी तब भी आपके बारे में बहुत बातें हुई हैं।
हाँ, ये बहुत बड़ी बात है ये।
तो बस सजीव जी ये कह रहे थे कि ये तो बस, अ, कॉन्ग्रेचुलेट करती रहेगी, बधाई देती रहेगी और फैन मतलब <laughs> एक्टिंग के फैन है। तो वाकई ये सच में दिल को छू गई है सीरीज में। बहुत ही कम सीरीज ऐसी होती हैं जो जिससे आप देखने के बाद इतना नहीं दिमाग में रहती है,
Thank you
हम्म।
लेकिन ये इसकी एक चीज जो आपको टच कर गई है, तो बहुत ही बेहतरीन।
जी जी, और हमें बहुत बहुत खुशी होती है जब हम सुनते हैं आप जैसे लोगों से। हमें जब हम काम कर रहे थे तो हमें एहसास था कि हम कुछ स्पेशल चीज पे काम कर रहे हैं, क्योंकि हमें जो मेकर्स हैं उनकी इंटेंशन और प्योरिटी ऑफ इंटेंशन का पता था। जिस तरह कास्टिंग में भी you know इतनी ऑनेस्टी के साथ कास्टिंग हुई है, हम सबके रोल में कोई बहुत ही बड़े नाम हो सकते थे आराम से, ये इतने अच्छे रोल हैं, लेकिन इन्होंने ऑनेस्टी के साथ ऑडिशंस लिए और जो इन्हें सबसे फिट लगा उसको दिया है और सबने निभाया है। तो ये सब हम हमें पता था, लेकिन अब जब हम ऑडियंस का रिएक्शन देख रहे हैं और देख रहे हैं कि ऑडियंस प्रभावित हुई है और ऑडियंस हमें प्यार दे रही है, तो लगता है कि हाँ, ये मतलब कुछ सब सही बैठ गया और वाकई ये कुछ मतलब कुछ ऐसी चीज हुई है जो जो याद रखी जाएगी।
Truly truly.
हमारे लिए ये बहुत अहम रहा है ये प्रोजेक्ट। आशुतोष गोवारिकर जी ने भी फोन करके यही कहा था मुझे कि ये this is for the long term, ये प्रोजेक्ट आपसे याद रखा जाएगा, आप इस प्रोजेक्ट से याद रखे जाओगे, ये छोटी चीज नहीं है, ये लंबा चलेगा।
हम्म।
I am really lucky. नहीं तो नहीं तो क्या होता ना कि अगर कनेक्ट नहीं कर पाते, अगर वो ट्रूथफुल नहीं होता, दिखाने के लिए रो देता, ठीक है आंसू आ जाते हैं, तो फिर वो ऐसा लगता है रोंदू टाइप कैरेक्टर लगता है, क्योंकि वो बार बार वैसे आ रहा है सफर कर, आप उसके ग्रीफ से, आप उसके सौरों से कनेक्ट नहीं कर पाते।
हम्म,
अभी as a as a father लोग कनेक्ट कर पा रहे हैं, एज किड्स जैसे कि उनके फादर हों वैसे कनेक्ट कर पा रहे हैं, एज अ वाइफ कोई हस्बैंड वैसा, you know, कोई ना कोई किसी ना किसी रूप में कनेक्ट कर पा रहा है।
जी।
तो बहुत सी चीजों में ऐसे है, जो आपने जूस अपने पीने के लिए निकाला लेकिन रख दिया, लेकिन आपने वो बाहर फेंक दिया, तो वो बहुत सी चीजें हैं।
जी।
और जब आप ये कर रहे हो ना, ऑटोमेटिकली बोल पड़ते, अरे यार पी लेना चाहिए था इनको, उसके बाद जब फेंक दिया तो देते।
हाँ। <laughs> जी जी।
तो ये सारी चीजें हैं कि नेचुरल जो है आपका जो एक्टिंग या अपने जो सीन्स है बहुत ही नेचुरल और रियली ऑडियंस ने बहुत कनेक्ट किया है। तो ये आपका मतलब जिसे कहना सक्सेसफुल हुआ है।
जी। ये कुछ ब्लेसिंग है। तो ये जो से आप कह रही है ना, एक चलिए ऑफ कोर्स जो जो मुश्किल चीजें हैं, रोना, ये, ये, मतलब वो सारी जो बड़ी चीजें हैं वो तो हैं ही, लेकिन ऐसी छोटी सी चीज ना कि वो वो देख रहा है और वो सारी चीजें हो रही है कि नहीं यार, कि मुझे, मैं ये नहीं पी सकता, ये तो मुझे बच्ची तक पहुंचाना है, बीवी ने कहा था। और दूसरी बार ये कि ये भी है ऊपर से कि अगर अब मैं इसे देखता रहूं, मैं टेम्प्ट ना हो जाऊं, तो मैं इसे फेंक ही दूं, और फेंकूंगा तो मुझे बाहर निकलने का भी एक मोटिवेशन मिलेगा कि मुझे उस तक पहुंचना है। और ये सारा अगर ऑडियंस के तक पहुंच जाए तो फिर तो फिर चलिए, सोने पे सुहागा है सर।
बिल्कुल जी।
जी, और ये इसमें एक सीन और भी आता है बिल्कुल लास्ट में, जब आप एक तो पहले अ, उनको, जब आप अपनी बेटी को देखते हैं उस अ, अ, उसके साथ, डॉक्टर के साथ, तो आप पहले उनको कहते हैं कि आप तो मेरे लिए खुदा हैं, एंड then उसके बाद फिर जब वो सिचुएशन आती है कि आपकी बेटी को वहाँ ड्रॉप करना है, then आप उसके ऊपर हमला करते हैं, उसके बाद फिर प्रायश्चित करते हैं। ये सारी चीजें मतलब इतनी जबरदस्त जर्नी है पूरे करेक्टर की, वो <laughs> अमेजिंग।
सर मैं मैं बता रहा हूँ, ये कुछ ऊपर वाले का हाथ था, कुछ था, वो भी फर्स्ट टेक हो गया।
वाह।
मेरे दिमाग में भी चल रहा था कि आपको चलता है ना कि इसको क्या करें, कितना वायलेंट बना दे, ठीक है।
हम्म।
तो हम ये भी नहीं चाहते थे कि संतोष जो है ना एकदम, अब आप कमर्शियल खेल जाएं और एकदम ही वायलेंट बन गया कुछ, वो संतोष ही है, वो ये कभी नहीं करता, मजबूरन करना पड़ा। और करने के बाद जब उसे जरा सा झटका लगता है कि ये क्या हो गया, तो फिर वो असली संतोष भी आ जाता है कि ये मैंने क्या किया। लेकिन फिर होता है कि भाई अब चलना है, बेटी है, ये वो वो अगेन सर वो बस हो गया। वो मेरी को एक्टर बहुत अच्छा सहयोग दे रही थी, आरुषि, उन्होंने बहुत कमाल का काम किया है। वो बच्ची, वो सारा इमोशन, आ, कुछ ऐसा बैठ गया, जैसे मैं बच्ची से मिलता हूँ और मैं बोलता भी हूँ, पहले थोड़ा रोता हूँ, सॉरी बेटा कभी अकेले छोड़ के नहीं जाएंगे, फिर मैं निकालता हूँ कि अच्छा तुम्हारे लिए कुछ है लेके आए, और मैं वही जूसी जंबल। तो जितनी बार टेक होता था ना, कभी वाइड लगाया, प्रोफाइल लगाया, कभी मेरा शॉट लगाया, उनका शॉट लगाया, मैं उतनी बार मैं जब निकालता था मुझे सारिका और गार्गी बेसिकली दिखती थी, मुझे लगता था, और मेरा ना वो रोने जैसा होने लगता था।
<laughs> हम्म।
तो मुझे लगा चलो कुछ एक है कि मैं फोकस कर पा रहा हूँ, वो ऑनेस्टी की तरह साथ ये आ रही हैं चीजें।
हम्म।
आ, हाँ thank you, ये ये हो गया, हो पाया। कई बार आ, इतना आसान नहीं होता, आसान तो कभी नहीं होता है, पर कई बार क्या होता है कि आप अटक सकते हैं ऐसी चीजों में, ठीक है, और वो कोई बड़ी बात नहीं है।
हम्म।
The best of us we get stuck कि कैसे करें, कितना करें, कई टेक्स लग सकते हैं, फिर पेशेंटली करते भी हैं, लेकिन वो अगेन I think वो ओरिजिनेट करता है राइटिंग से। वो राइटिंग इतनी इंस्पायरिंग है कि वो हेल्प करती है आपको uh, एक तो पूरा दे देने uh, के लिए एज एन एक्टर, और दूसरा वहां तक इमोशनली पहुंचने के लिए। एक वही होता है ना कि हर सीन से पहले आप इमोशनली फिजिकली वहां पहुंच जाए, तो कई बार ऐसा इमोशनल होता है कि वहां पहुंचना बड़ा मुश्किल होता है। ये राइटिंग ऐसी थी कि बड़ी लॉजिकली वहां पहुंच जाते थे आसानी से।
जी, जैसे अम, हम सबको पता है कि आप एक एक्टर हैं और बहुत ही कम लोगों को पता है कि आप एक डायलेक्ट कोच भी हैं। तो मुझ मैं ये सिर्फ ये पूछना चाहती हूँ कि दो क्वेश्चन है। एक, आपको एक्टिंग या कोचिंग, इनमें से क्या ज्यादा मुश्किल लगती है? पहला तो ये प्रश्न है। और दूसरा कि ये सिखाना कितना मुश्किल है किसी को। एक तो हमें पता है कि सुनने से हम जान पाते हैं, हम सीख पाते हैं कि अगर हमें कोई डायलेक्ट या डायलॉग सीखना है, कोई स्टाइल एक्सेंट सीखना है, तो हमें वो सुनना चाहिए।
हम्म जी तो
लेकिन आपका रोल कितना मुश्किल होता है किसी को सिखाने के लिए?
हम्म तो पहला आसा, आसान है मेरे लिए, एक्टिंग ज्यादा मुश्किल है फॉर श्योर, बहुत ज्यादा मुश्किल है। एक्टिंग के लिए एक अलग किस्म का फोकस चाहिए, बार बार चाहिए, ऑन ऑफ करना पड़ता है आपको, इतने डिस्ट्रैक्शंस होते हैं। और जैसा मैंने जैसा इसी में जैसे सीन्स हैं, इतने हाईली इमोशनल सीन्स हैं, बार बार अपने आप को वहां तक पहुंचाना और और करना। और फिर ना कई बार आप कहते हैं एक सीन किया आपने, उसके फिर कभी इधर से शूट होगा, कभी उधर से शूट होगा, और बार बार इमोशनली वहीं पहुंचना, ना ज्यादा ना कम, वो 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 मुश्किल काम है। और उस मुश्किल काम को मैं समझता हूं जब मैं एज अ कोच होता हूं, मैं जानता हूं कि एक्टर के लिए मुश्किल है, तो मेहनत करते हैं। आ, कुछ एक्टर्स हैं जो ज्यादा कॉन्शियस हैं, जिनके साथ मैं काम कर रहा हूं, अगर और अपनी तरफ से ज़्यादा मेहनत करते हैं तो जल्दी हम you know एक डायलेक्ट पे या कुछ पे पकड़ बना पाते हैं। थोड़ा सा I think Hindi film industry में हमारे यहाँ ना थोड़ा सा इसको कम अभी भी इम्पोर्टेंस दी जाती है। थोड़ा और वक्त अगर दे पाए एज अ प्रोडक्शन भी, एक्टर भी, uh, तो शायद और बेहतर काम हो पाए। I think यहाँ का जो थोड़ा सा मेथड भी है ना कि कई जो एक्टर्स हैं कई चीजों में बिजी रहते हैं, मल्टीपल प्रोजेक्ट चल रहे हैं, एक खत्म हुआ दूसरा शुरू हो गया, तो आपको कब टाइम मिले कि आप डायलेक्ट कोचिंग पे काम करो। बाहर जो है आ, मैंने सुना था किन्हीं का शायद केट विंसलेट या केट विंसलेट बहुत काम करती हैं, ऐसे किसी और एक्ट्रेस का भी सुन रहा था कि जब उनके पास स्क्रिप्ट आती है सबसे पहले वो डायलेक्ट कोच को पकड़ के छह महीने छह छह महीने काम करते हैं। यहाँ कभी नहीं होता, छह दिन कर लें कई बार। जैसे अभी अभी मेरी एक वर्कशॉप चल रही थी जूम पे, वो शूटिंग शुरू होने वाली है, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, इक्कीस तारीख को शूट है, और पहले दिन जिनका काम है वो अभी कास्ट हुए, लॉक हुए, उनका भी पहला वो था वर्कशॉप, और वो उनका डायलेक्ट भी नहीं है, वो मेरा डायलेक्ट भी नहीं है, लेकिन मैं हेल्प कर रहा हूँ उसको फैसिलिटेट करने में। तो अब सोच लीजिए बीच में दिवाली भी है, आठ दिन है मुश्किल से, ठीक है, लेकिन आ, कर लेते हैं, वी फाइंड आवर वे. मैं लकी हूँ कि जिस एक्टर के साथ काम कर रहा हूँ वो जल्दी समझ गए, थोड़ा थिएटर बैकग्राउंड है उनका और दिख रहा है कि मेहनती हैं, तो कर लेंगे।
विकास भाई, ये डायलेक्ट पे अम, मतलब कैसे आपकी पकड़ बनी, मतलब क्या आप डिफरेंट डिफरेंट डायलेक्ट्स को लेकर आप अ, कैसे इतने कॉन्फिडेंट है कि आप दूसरों को भी सिखा पाते हैं, मतलब इसकी इसकी वजह।
आ, शुरुआत मेरी हुई नॉर्मल, जैसे जब मैं एक्टिंग करता था अपने वर्कशॉप्स वगैरह में, बैरी जॉन के यहाँ से मैंने सीखा या कहीं और भी कुछ कुछ किया, थोड़ा बहुत, ज्यादा थिएटर नहीं किया मैंने। तो आ, लोगों को था कि मेरी आवाज़ या मेरी डायलॉग डिलीवरी या मेरा आ, आ, कोई भी बोलने का तरीका, लहजा, उच्चारण, ये सब मेरे प्लसेस।
अच्छा।
तो ऐसे ही एक काम आ गया, एक हॉलीवुड की फिल्म शूट हो रही थी इंडिया में टोटली, जोधपुर में, और मेरे मित्र हैं हनी त्रेहन, वो फिल्म डायरेक्टर हैं, उन्होंने रात अकेली है बनाई थी नवाजुद्दीन सिद्दीकी के साथ।
हम्म,
तो वो मेरे रूममेट थे उस समय, और उनके सामने कुछ ऐसा आया, कुछ ऐसी ओपनिंग, तो उन्होंने मेरा नाम दिया। तब तक कुछ नहीं पता था कैसे करूंगा, लेकिन हनी को कॉन्फिडेंस था कि ये कर लेगा। उसमें जबकि अंग्रेजी इंश्योर करना था कि जो यहाँ के लोग कास्ट होते हैं, कुछ फोर्टी ऑड इंडियन एक्टर्स छोटे छोटे रोल्स में कास्ट थे, आ, उनकी अंग्रेजी सही हो और वो इंडियन ना साउंड करें, वो टुवर्ड्स ब्रिटिश साउंड करें।
हम्म,
तो वो भी मैंने सीखा। उसने बोला तू कर लेगा, और तब तक पता नहीं था मुझे कि डायलॉग कोच नाम की कोई चीज होती है। मैं सेट पे पहुंचा जोधपुर में, तो हॉलीवुड सेट पे यूजुअली क्रू को ना एक वो बैज दिया जाता है जिसपे आपका नाम डेजिग्नेशन लिखा रहता है। तो वहां पर मुझे मिला Vikas Kumar डायलॉग कोच। तब तो हम लोग जान पाए कि डायलॉग कोच क्या होता है।
अच्छा। ओके।
आ, तो वहां से शुरू हुआ, और फिर मैंने पाया कि मुझमें एक नैक है आ, समझने की कि एक एक डायलेक्ट और दूसरे डायलेक्ट में अंतर क्या है।
ओके।
मैं किसी का एक्सपर्ट नहीं हूँ, मुझे हिंदी, अंग्रेजी और मगधी या मगही जो, जो मैंने ज्यादातर मगही का डायलेक्ट पकड़ के इसमें kaala Paani में बोला है, मैं इन पे एक्सपर्ट हूँ।
हम्म।
एक्सपर्ट कह लूँ या नॉलेज काफी है, इनको मैं हैंडल कर सकता हूँ। बाकी हमारी टीम है, स्ट्रिक्टली स्पीकिंग मेरे फर्म का नाम है, तो अलग अलग भाषाओं पे अलग अलग लोग एक्सपर्ट हैं।
अच्छा।
हाँ, कई सारे जब डायलेक्ट्स आते हैं, हल्का फुल्का काम करना होता है फ्लेवर के लिए, जैसे इश्किया में भोपाली का था, आ, थोड़ा भोजपुरी था, तो उसमें मैं खुद ही काम करता हूँ और फिर मैं आगे उसकी ट्रेनिंग दे देता हूँ।
अच्छा।
शकुंतला देवी में कन्नड़ा का थोड़ा था, थोड़ा सा इन्फ्लुएंस लाना था, तो ऐसे ऐसे जितना मेरे बस में होता है। हिंदी फिल्मों में वैसे भी थोड़ा फ्लेवर ही चाहिए होता है, तो ये भी जैसे मैंने जिस प्रोजेक्ट की बात की उसमें साउथ का चाहिए, एक जेनेरिक साउथ, तो उतना मुझे है समझ की क्या करना है, वाउल साउंड्स, कॉन्सोनेंट साउंड्स को लेके स्ट्रेस, पॉज, अलग अलग चीजें मैं जानता हूँ।
नहीं चाहिए। हम्म। हम्म।
उतना मैंने उतनी पढ़ाई की है, रिसर्च किया खुद ही, और लोगों को सिखाते सिखाते उनकी गलतियों से सीखा हूँ।
राइट।
जैसे कोई ट्रेनी है, उनको ट्रेन कर रहा हूँ, उन जैसे र, कई लोग बाहर से आते हैं, आ, कई एक्टर्स हैं यहाँ पे, तो वो जैसे र रोल करते हैं, वो आर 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 बोलेंगे, आर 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 नहीं बोल सकते वो, ठीक। तो उनको र, वो ट्रिल वाला हिंदी वाला र निकलवाना, आ, उसका मेथड है, लेकिन वो एक ही मेथड सब पे लागू नहीं होगा, किसी और से करवाओ उससे हो ही नहीं रहा, तो फिर आप कुछ और टटोलते हैं, ढूंढते हैं, तो ऐसे कर करके मैं बहुत कुछ सीखा हूँ और आज एक्सपीरियंस्ड हूँ इसलिए कर पाता हूँ।
राइट। हम्म। नहीं, बट दोनों बिल्कुल बहुत डिफरेंट चीजें हैं। इतना टाइम कैसे मैनेज कर पाते हो? क्योंकि एज एन एक्टर भी आप इतने सारे प्रोजेक्ट कर रहे हो, तो उसमें भी काफी टाइम लगता है, और ये भी काफी मुझे लगता है कि काफी टाइम कंज्यूमिंग है ये भी।
हाँ, तो टाइम तो लगता है, और हमारे एक साथ मल्टीपल प्रोजेक्ट्स चल रहे होते हैं, तो जैसा मैंने कहा, मैं प्रोजेक्ट आता है, मैं उसको एक तरह से सुपरवाइज करता हूँ, उसको पटरी पे ले आता हूँ, फिर मेरे साथ कोई ना कोई मेरा कॉलीग रहता है जो उस पे, जैसे इस प्रोजेक्ट पे भी एक है, तो जब शूट शुरू होगा इक्कीस से तो मैं नहीं रहूंगा सेट पे, वो मेरे कॉलीग जो है रोहन, वो काम करेंगे।
अच्छा। हम्म।
और एक्टिंग का मैं थोड़ा चूजी हूँ, मैं जब तक वही aarya जैसा, kaala Paani जैसा रोल नहीं मिलता, मैं थोड़ा इंतजार करता हूँ, तो तब तक ये करता हूँ। अब प्रोड्यूसर भी बन गया हूँ, शॉर्ट फिल्म्स और डॉक्यूमेंट्रीज प्रोड्यूस कर रहा हूँ। आगे ऑडियो प्लेटफॉर्म भी एक हम लोग शुरू करने वाले हैं, कोशिश है, तो ये चल रहा है ये सब। एक्चुअली आप यहाँ आते हैं, क्रिएटिव फील्ड में हैं, तो कुछ कुछ डायलॉग कोचिंग शुरू हुई थी, तब कुछ कर नहीं रहे थे, एक्टिंग का कोई काम नहीं था, और I think ये अच्छा है सबके लिए जो यहाँ आते हैं, अगर कुछ कुछ ट्रेनिंग लेके आते हैं, थिएटर करके आते हैं, तो सबकी ना कोई और खूबी भी होती है। कुछ नहीं तो असिस्टेंट बन सकते हैं किसी सेट पे, और चीजें सीख सकते हैं, कुछ राइटिंग की तरफ रुझान ले लेते हैं, कुछ डायरेक्शन की तरफ ले लेते हैं।
हम्म।
तो ऐसे ही मेरा डायलॉग कोचिंग की तरफ चला चला गया, और उससे मुझे मदद ये मिली कि मेरा घर चलता रहा अच्छे से, और अभी भी चल रहा है, और साथ में मैं एक्टिंग वो मुझे चॉइस फ्रीडम मिलती रही है कि मैं क्या करूं क्या नहीं करूं।
राइट। बिल्कुल। विकास भाई, एक जो फिल्म की मैं बात कर रहा था वो फिल्म थी Hamid. एक्चुअली हम लोग CID से आपको देख तो रहे हैं, लेकिन जो एक्चुअली जिसे कहते हैं ना देखना, मतलब हम लोग <laughs> यूजुअली जब क्या होता है एक समझना कि कैरेक्टर को, एक एक्टर को समझना कि यार ये एक्टर तो वाकई कुछ है, तो वो Hamid से मेरे साथ हुआ था आपके लिए।
जी।
तो वो बताइए थोड़ा सा उस फिल्म के बारे में बताइए, वो फिल्म मेरे लिए बहुत स्पेशल है, वेरी ब्यूटीफुल।
वो फिल्म मेरे लिए भी बहुत स्पेशल है और हमेशा रहेगी सर, क्योंकि उसकी पॉलिटिक्स बहुत करेक्ट है।
बिल्कुल, हाँ।
वो किसी का बहुत सेंसिटिव टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत पुराना चलता आ रहा और पता नहीं कब तक चलेगा वैसा वाला टॉपिक है, लेकिन उसको बहुत डेलिकेटली हैंडल किया है। इतना तक कि सेंसर बोर्ड ने भी कुछ काटा वाटा नहीं उसको, कुछ उन्हें ऐसा लगा नहीं।
राइट, हाँ। हाँ।
और I think मेरी किस्मत में लिखा हुआ था कि मुझे वो करना है।
हम्म।
वो जब आई थी मेरे पास फिल्म तो मैंने Parmaanu को हाँ कह दिया था।
अच्छा।
और मुझे ये भी था क्योंकि Hamid में जैसा रोल था, Parmaanu कहीं बड़ी पिक्चर है और मुझे बेहद पसंद है, आ, लेकिन रोल देख के मुझे था कि यार अगर पहले आया होता तो ये क्लैश अवॉइड करने के लिए मैं Hamid को हाँ कह देता, लेकिन कमिट कर चुका था Parmaanu.
हम्म।
थैंकफुली जो प्रोड्यूसर्स हैं, सिद्धार्थ आनंद कुमार मेन प्रोड्यूसर हैं, सारेगामा के थे, इस पे थे, आ, Hamid के प्रोड्यूसर थे, वो मेरे डायरेक्टर रह चुके थे खोटे सिक्के एक प्रोजेक्ट था यशराज का, उस पे।
हम्म, हम्म।
तो उन्हें था कि विकास ही चाहिए, तो ये थोड़ा टलता रहा मेरे डेट्स वेट्स को लेके, लेकिन अल्टीमेटली उनको आ, उनका मुझे मैसेज आया कि यार कर लेना, कर क्यों नहीं रहा। तो मैंने बोला मैं तो करना चाहता हूँ, मेरी डेट्स का प्रॉब्लम है, तो आप ही मतलब क्या करूं मैं, Parmaanu खत्म हो रही है इस तारीख को। तो उसने बोला कि डेट्स भेजो, ठीक है, तो मैंने भेज दिया कि इस दिन खत्म हो रहा है। वो इतने स्वीट थे, he adjusted the entire schedule according to my date. So आज मैंने यहाँ Parmaanu शाम में रात में खत्म की और कल सुबह मैं फ्लाइट लेकर श्रीनगर गया और अगले छह दिनों में मैंने Hamid शूट कर दी। Hamid एक छोटे बजट की फिल्म थी, मेरे लिए सिर्फ छह दिन थे, क्योंकि मेरे सीन्स भी सारे सोलो हैं या तो फोन पे हैं मोस्टली, तो उसमें बाकी एक्टर्स की ज्यादा, जो मेन एक्टर्स थे बच्चा और रसिका जो माँ थी, उनकी जरूरत थी नहीं, तो लगातार मेरे सीन्स करके।
सर्टेनली। चलो। हम्म, हम्म,
और एजाज ने एक बहुत अच्छी फिल्म बनाई है जो डायरेक्टर हैं, और कुल मिला के अगेन I think उस साल की सबसे अच्छी रिव्यूड फिल्म थी और एक ऐसी फिल्म है जो हमेशा मेरे करियर में बहुत इम्पोर्टेंट रहेगी।
हम्म, ऑफ कोर्स, बिल्कुल, बहुत ही कमाल।
And thank thank you sir, आपने नोटिस किया और आपको पसंद आया मेरा काम।
ट्रूली। अ, विकास जी, एक, अ, कुछ एक क्विक राउंड ऑफ क्वेश्चंस करते हैं कि हमारे पास सिर्फ पाँच मिनट बचे हुए हैं, तो मैं कुछ ऐसी फनी से सवाल रखूंगा, आप जो भी आपके माइंड में फटाफट आता है, अ, वो आप कीजिए।
जी जी।
अच्छा चलिए, आपको कोई आपका कोई फिक्शनल कैरेक्टर जो आपने अभी तक प्ले किया है, उससे आपको अपनी लाइफ को स्वैप करने का मौका मिले तो वो कौन सा कैरेक्टर होगा?
ओहो, ऐसा कोई किया नहीं है सब मैंने। मैंने ज्यादा कॉप वाले किए हैं, उनसे मैं क्यों स्वाइप करूंगा।
<laughs>
और संतोष सावला के साथ तो इतना घटा है <laughs> kaala Paani में कि कोई काहे के लिए कुछ करेगा।
कोई भी नहीं बनना चाहे।
मैं फिर भी याद करने की कोशिश कर रहा हूँ कि कौन सा, अगर मैं कर सकता हूँ, जितने भी मैंने किए हैं, ज्यादा नहीं किए हैं। एक, एक फिल्म आ रही है उलझन, उसमें मैं एक, अ, लखनऊ का बिजनेसमैन, पर वो भी नहीं, Parmaanu से चलो कर लूंगा, Parmaanu अचीवमेंट वाली फिल्म थी।
अच्छा। <laughs>
हाँ, मैं मेजर वहाँ एक न्यूक्लियर टेस्ट वेस्ट करके घर जाओ, फैमिली के साथ रहो, वैसा वाला।
अच्छा, जैसे अभी आप काफी फेमस हो चुके हैं, तो कोई ऐसा फैन इंटरेक्शन कभी हुआ हो जो बहुत फनी रहा हो, कुछ ऐसी बात, अ, याद आ रही हो तो?
आ, होते हैं कुछ अलग-अलग होते हैं। आ, एक इंटरेस्टिंग था कि, आ, इंटरेक्शन नहीं हुआ, मैं खोटे सिक्के करके, एक थोड़ी पुरानी बात है, आ, गया था घर, तो वो टेलीकास्ट होता था सोनी पे, यशराज का शो था, बड़ा शो था। आ, और मैं घर गया तो मुझे एक बहुत दूर के कजन मिले गांव में, और वो एक और मेरे दूर के कजन के बारे में बता रहे थे जो आईएएस की तैयारी कर रहे थे गांव में।
हम्म, हम्म।
तो वो आपस में मिले होंगे और वो टीवी वीवी देखते नहीं थे, तो वो बोले कि यार मैं क्या कर रहे हो आजकल, तुम तैयारी कर रहे हैं, पीटी दे रहे हैं ये वो, और लेकिन एक, एक टीवी पे शो आता है, आ, तो मैं बस वही देखता हूँ टीवी पे, वो CID के बाद आता है, CID के बाद आता था उस समय।
अच्छा।
उसमें एक आदमी है यार, वो ना हमको बहुत अच्छा लगता है, उसकी एक्टिंग है वो, और ये मेरे ही एक्सटेंडेड खानदान का आदमी बोल रहा है मेरे लिए, ठीक है, उसको नहीं पता ये कौन है।
<laughs> अच्छा। ओके।
तो वो बोल रहा है कौन सा, तो उसने बताया खोटे सिक्के करके ऐसा है। तो उसने बोला अरे वो तो विनय चाचा का बेटा है वैसे करके। तो बोला अरे क्या बात कर रहे हो, तो हाँ तो वही तो है जो बाहर रहता है ये वो, उस वो मुझे शक्ल को ढंग से नहीं जानते होंगे, पर वो मेरे लिए बहुत ही, और उनके लिए सोचिए कि जो आदमी टीवी देखता नहीं है, जो पढ़ाई में बिजी है, आईएएस बनना है, वो इतना टेम्प्टेड है कि यार एक लड़का आता है जो मुझे बहुत पसंद है और वो लड़का उसका दूर का भाई है।
हम्म, हम्म।
<laughs> तो ये था।
अच्छा।
और होते हैं, अभी याद नहीं आ रहा, कुछ बहुत फनी वाले होते हैं। एक एयरपोर्ट पे छोटा सा बच्चा आया था, आ, किसी एयरपोर्ट, आई थिंक जयपुर पे या कहीं, और वो आए, वो अपनी फैमिली के साथ थे, वो बार बार मुड़ के मुझे देखे और मैं भी अपना चलो मुस्कुरा दूं।
<laughs> अच्छा।
तो एक जगह जाके बैठा, फिर वो मेरे पास आया, आप CID, CID वाले हैं ना? तो मैंने बोला हाँ। तो वो अपनी फैमिली की तरफ देख के, मतलब मैं, मैं कह रहा था ना वही है, यही है, ऐसे वाले इशारे कर रहा है, मैं बहुत बड़ा फैन हूँ आपका, बहुत पसंद करता हूँ, आप मेरे फेवरेट हो, ये सब करता गया वो। और फिर अचानक बोलता है कि आ-, आपका नाम दया है ना? मैंने बोला अरे मतलब भाग यहाँ से, वैसा वाला बोला कुछ नहीं। मैंने बोला अच्छा, मतलब इतना बड़ा फैन, मेरा फैन, मतलब अभिजीत बोल दे मुझे समझ में आता है, मैं थोड़ा बहुत उनके छोटे भाई जैसे, लेकिन दया तो कुछ पहाड़ आदमी है और इतने पॉपुलर है।
वो नाम में, नाम में कंफ्यूज हो गया होगा। <laughs> बिल्कुल अलग।
एनीवे, बट हाँ ऐसे होते हैं इंसिडेंट्स।
फिर भी एक ये वाली चीज जो आप कह रहे हैं, अभी जब आपको उसमें देखा kaala Paani में मेरी बेटी ने, तो अरे ये तो CID वाले अंकल है ना,
जी जी
एक ही बात।
<laughs> नाम बच्चों को, ये तो CID वाले अंकल हैं।
जी जी।
हाँ वही अंकल है ये।
जी जी जी। जैसे एक बार और एयरपोर्ट पे हुआ था,
तो
जी।
सूर्या जो सुपरस्टार हैं साउथ के, वो थे, मैं था। शाम की फ्लाइट थी, मैं चंडीगढ़ की फ्लाइट ले रहा था बोर्डिंग, तो वहां पे सूर्या मुझे आते हुए देखे, मुझे कुछ लोग पहचान रहे थे, खोटे सिक्के CID खुसफुस खुसफुस हो रहा था, और वो आए, वो बाथरूम गए, बाहर आए, कोई उन्हें नहीं पहचाना था। मैं गया, मैंने बोला आपका काम देखा है, बहुत पसंद करता हूँ ये सब। तो उन्होंने बातचीत शुरू की, अच्छा आप भी एक्टर हैं ऐसे। तो बगल वाले बोर्डिंग गेट से कोची की फ्लाइट थी, तो कुछ लोग पहचान गए उन्हें, तो वो आए, अरे सर ये वो सर वन फोटो सर ये वो। तो मैंने फोटो खींची उनकी, ही रिक्वेस्टेड कि कैन you, ठीक है। फिर हम बात करने लगे तो कुछ लोग मुझे पहचानते हुए आए, अरे सर बिग फैन सर ये वो, और फिर उन्होंने मेरी फोटो खींची। तो सूर्या जैसे सुपरस्टार, तो ये बहुत इंटरेस्टिंग था। फिर एंड में ऑफ कोर्स मैंने उनके साथ एक फोटो खिंचाई।
ये तो शायद कहीं आपने फेसबुक, कहीं फेसबुक में भी आपने शायद ये जिक्र किया था, ये वाला ना, ये इंसिडेंट।
जी जी जी, ये, ये इंसिडेंट
हाँ राइट, राइट, मैंने पढ़ा था।
मैं, अ, मेरा क्वेश्चन है कि आपको मैंने कॉप के रोल में, एसीपी के रोल में, बहुत सारे ऐसे, अ, पुलिस के रोल में देखा है, लेकिन यूनिफॉर्म कभी नहीं आपका हुआ देखा, कभी पहने हुए। तो ये क्या कोइंसिडेंस है या आपने ऐसा सोचा है कि मैं रोल तो करूंगा लेकिन यूनिफॉर्म नहीं पहनूंगा?
ये प्योरली कोइंसिडेंस है। आ, आ, पाउडर में वो एंटी नारकोटिक कॉप थे तो वो पहनते नहीं हैं, ठीक है। आ, खोटे सिक्के किया, उसमें मैं एक क्रिमिनल केसेस हैंडल करने वाला कॉप हूँ, लेकिन मैं भी बहुत इंटरेस्टेड नहीं था क्योंकि उसमें लुक थोड़ा ये था, यही दाढ़ी वाड़ी हल्का सा हल्की सी रखता है, और डायरेक्टर इंटरेस्टेड थे, लेकिन थैंकफुली प्रोड्यूसर आदित्य चोपड़ा थे और उन्होंने आ, मुझे देखा कि नहीं ये, ये थोड़ा सिस्टम के खिलाफ, ये यूनिफॉर्म नहीं पहनता है, बल्कि उन्होंने चक दे इंडिया शाहरुख की आई थी उसके ढर्रे से कि ये वैसे कपड़े पहनता और ये थोड़ी दाढ़ी रखता। मैं बड़ा खुश हुआ था, मैं वैसे ही शाहरुख खान का फैन, चक दे इंडिया का फैन। और एक्चुअली हमने कभी कभी कॉस्ट्यूम्स के लिए, जैसे यशराज का अपना प्रोडक्शन है तो यशराज की कॉस्ट्यूम्स का जो पूरा हॉल है वहां जाके पेटियां खोल के मैंने एक्चुअली चक दे की एक दो शर्ट्स पहनी है शाहरुख खान की खोटे सिक्के में, मैं बड़ा खुश हुआ था। आ, और भी जो भी किया, इंटरेस्टिंगली अज्जी एक फिल्म है देवाशीष मखीजा की, उसमें मैंने हाफ यूनिफॉर्म पहना है। मैंने पैंट जो है ना वो बहुत ही, लेकिन वो इतने हल्के खाकी रंग की है और वो रात वात में ज्यादा डार्क में सीन शूट हुए हैं तो कुछ पता भी नहीं चलता, वो लगता है कोई लाइट कलर पैंट है, ऊपर कभी नहीं पहनी। आ, हाँ ऐसे ही रहा, मैं बहुत खुश हूँ इस बात से। और स्ट्रेंजली क्या होता है कि कास्टिंग के लोगों से फोन आता है मुझे और वो कहते हैं कि ऐसे ऐसे है, कॉप है, ये है। तो मैं बोला यार मैं कर चुका हूँ, अगर बहुत इंटरेस्टिंग रोल हो तो बताइए। तो वो बोलते नहीं नहीं लेकिन इसमें आपको यूनिफॉर्म नहीं पहनना है। तो मैंने मैं फिर बोलता हूँ कि लेकिन मैंने पहना कब है, मैंने तो आज तक यूनिफॉर्म पुलिस वाला नहीं पहना है। सीआरपीएफ का जो कैमोफ्लाज होता है वो पहना है, Parmaanu में पहना है, कैमोफ्लाज पहना है, लेकिन एक यूनिफॉर्म यूनिफॉर्म ना आर्मी की ना ना कॉप का पहना है। कोइंसिडेंस है, इतने रोल कर चुका हूँ लेकिन नहीं पहना है। देखते हैं कब पहनते हैं।
चलिए हम भी वेट करेंगे कि कब ये मौका आपके पास आए और हमें भी आपको यूनिफॉर्म में देखने का मौका मिले। बट आप बिना यूनिफॉर्म के भी इतना इन्वॉल्वमेंट आपका इस रोल में इतना ज्यादा आप होते हैं कि हमें फर्क ही नहीं पड़ता कि आपने यूनिफॉर्म पहना है या नहीं पहना है।
जी।
हम तो सिर्फ आपके रोल को और आपके कैरेक्टर को देखते हैं बस।
<laughs> चलिए, शुक्रिया ma'am, thank you so much.
हम भी आपका बहुत बड़ा फैन हैं। <laughs>
Thank you, thank you so much Deepika, that's so sweet.
तो
नहीं, वो डायलेक्ट की ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी आपको दीपिका जी। <laughs>
<laughs>
बिल्कुल बिल्कुल लेनी पड़ेगी, हम विकास जी से ही लेंगे अब। <laughs>
जी जी जी, कभी भी जो भी मैं अपना शेयर करता हूँ, मैं वही कहता हूँ, मैं मैं टीचर नहीं हूँ, फैसिलिटेटर हूँ। मुझे एक वर्कशॉप लेना थोड़ा बहुत आता है और मैं अपने एक्सपीरियंस से शेयर करता हूँ, खासकर जब मैं एक्टिंग कोच हूँ। डायलेक्ट चलो ठीक है, उस पर तो काम, एक्टिंग कोच में मैं, मेरा ऐसा कोई क्राफ्ट और बहुत ज्यादा फंडे नहीं है। पर हाँ, कुछ चीजें मैंने देखी हैं जो मेरे साथ काम करती हैं, जो मेरे, मैंने देखा है कि मेरे सह कलाकारों के साथ काम करती हैं, कुछ चीजें देखी हैं जो काम नहीं आई हैं, वो सब शेयर करते हैं।
हम्म।
अभी आ रही है एक और डायलेक्ट कोचिंग का टाइगर थ्री आ रही है, कल रिलीज हो रही है। <laughs> और एक्टिंग कोचिंग में द रेलवे मैन आ रही है, जिसमें मैंने बाबिल खान आ, के साथ काफी वर्कशॉप्स किए।
अच्छा।
बहुत इंटरेस्टिंग था क्योंकि वो उनके सुपुत्र हैं जिनको हम भगवान मान, मतलब इरफान खान साहब तो क्या एक्टर थे। तो कई चीजें ना उसमें भी होता था कि मैं कुछ कहूँ किसी चीज के बारे में, कोई अपना फंडा कुछ, और वो बोल दे बाबा भी यही कहते थे, तो मुझे बहुत बहुत अच्छा लगे।
वाह।
और बाबिल बड़ा खुल के बात करता है, he likes talking about his father. आप थोड़ा संकोच करने लगे लेकिन वो बोलता है कि नहीं नहीं, मुझे बुरा नहीं लगेगा, मुझे अच्छा लगता है, आप बताएं। अ, तो हाँ, उनसे भी मैंने बल्कि वही सिखाते, मैं बोल रहा हूँ ना, हर जिसको भी मैं सिखाता हूँ मैं दो चीजें सीख भी लेता हूँ जो आगे मेरे काम आ जाती हैं, या आगे किसी क्लास में फिर आगे मैं किसी को सिखा देता हूँ, ऐसा होता है।
<laughs>
<laughs>
ठीक है। तो विकास जी, बहुत सारी शुभकामनाएं आपको, जितने भी आपके प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, और हमको, हम आपको बहुत देखना चाहते हैं।
Thank you.
स्पेशली अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं आपको इंस्पेक्टर के रोल से ज्यादा kaala Paani जैसे रोल्स में देखना चाहता हूं, बिकॉज मुझे लगता है कि वहां पे आपका जो <laughs> आपका जो अंदर का एक्टर है ना, बाहर।
जी जी सर, मैं भी स्कोप ऑफ परफॉर्मेंस बढ़ जाती है, scope Of performance बढ़ जाती है।
Right, right, right.
हालांकि मैं aarya बहुत एंजॉय करता हूँ, लेड रोल है, आ, लेकिन अब हाँ कुछ और भी अलग करने को मौका मिले, कुछ हल्का फुल्का करने को मौका मिले, कुछ कॉमेडी मैं खुद अपने आप को टेस्ट करना चाहूंगा तो मजा आए।
हम्म। Comedy. Super.
But thank you so much sir, मुझे बहुत मजा आया इस interview.
Thank you, thank you so much Vikas ji, बहुत दिल से खुल के बात करी आपने, बहुत, और टाइम दिया आपने इतने बिजी शेड्यूल में से, that is a big big thank you so much.
<laughs>